ओवैसी की संसद सदस्यता खत्म, अनुच्छेद 102 में फंस गए AIMIM प्रमुख, संसद में जय फिलिस्तीन बोलना पड़ा महंगा। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। क्या कभी ओवैसी ने भारत माता की जय बोला है? क्या उन्हें अपनी मातृभूमि से प्यार नहीं है? क्या ओवैसी जैसे लोगों की वजह से ही पूरा मुस्लिम समाज बदनाम होता है? लेकिन ओवैसी ये जान ले, उन्हें देश की संसद में जय फिलिस्तीन कहना भारी पड़ने वाला है। उनकी संसद सदस्यता को लेकर कोई बड़ा फैसला कभी भी हो सकता है, क्योंकि हर गुजरते दिन के साथ उनके खिलाफ देश में नाराजगी और गुस्सा बढ़ता जा रहा है। देश के कई हिस्सों में ओवैसी के पुतले जलाए जा रहे हैं, कई थानों में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की जा रही है। हिंदू महासभा से लेकर तमाम हिंदू संगठनों ने उनके खिलाफ शिकायतें दर्ज कराई हैं। उनके खिलाफ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के पास शिकायतों का ढेर लग चुका है। अब लोग उनकी जान लेने पर भी उतारू हो गए हैं। भारत के लोगों का साफ कहना है कि अब ओवैसी को संसद में रहने का कोई हक नहीं है। ओवैसी की काली करतूत पर लोग थूक रहे हैं। साथ ही इस मामले पर विपक्ष की खामोशी पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। संविधान खतरे में लेकर बड़े-बड़े दावे करने वाले Rahul Gandhi ने भी एक शब्द नहीं बोला, जो कांग्रेस की असलियत को दिखाता है और बताता है कि ये लोग संविधान को लेकर कितने गंभीर हैं। वहीं इंदौर, भोपाल, खंडवा जैसे कई हिस्सों में ओवैसी के पुतले फूके जा रहे हैं और विरोध तेज हो चुका है और ये सभी ओवैसी की संसद सदस्यता को खत्म करने की मांग कर रहे हैं। वाराणसी और इंदौर में फूका गया ओवैसी का पुतला, AIMIM chief Owaisi मुर्दाबाद के लगे नारे। वाराणसी के जिला मुख्यालय पर 29 जून यानी शनिवार को AIMIM chief Asaduddin Owaisi के खिलाफ विभिन्न संगठनों के युवाओं ने नाराजगी जताई, साथ ही मुर्दाबाद के नारे भी लगाए। संसद में शपथ के दौरान ओवैसी ने जय फिलिस्तीन का नारा दिया था। इसी को लेकर युवाओं ने नाराजगी जाहिर की है। Lok Sabha में संसद सदस्य के रूप में शपथ लेते हुए असदुद्दीन ओवैसी का ये घिनौना काम भारत के संविधान के अनुच्छेद 102 के खंड 1 के खंड घ का स्पष्ट उल्लंघन है। इस अनुच्छेद में यह प्रावधान है कि अगर कोई संसद सदस्य किसी दूसरे देश के प्रति अपनी निष्ठा दिखाता है तो ये उसका उल्लंघन माना जाएगा। ये उसके संसद सदस्यता तक को रद्द कर सकता है और ये कृत्य संसद सदस्य की सदस्यता समाप्त करने के लिए एक मजबूत आधार देता है। ऐसे हालात में भारत के संविधान के अनुच्छेद 103 के खंड 1 और खंड 2 में ये स्पष्ट प्रावधान है कि अगर कोई संसद सदस्य भारत के संविधान के अनुच्छेद 102 के खंड एक और घा का उल्लंघन करता है तो उसकी संसद सदस्यता अनुच्छेद तीन के खंड एक और दो में वर्णित प्रावधानों के मुताबिक भारत के महामहिम राष्ट्रपति को यह अधिकार होगा कि उसकी सदस्यता रद्द कर दी जाए। वहीं छात्रों ने कहा कि अनुच्छेद के अनुसार चुनाव आयोग से रिपोर्ट मांगना हो तो उक्त प्रकरण के संबंध में वो चुनाव आयोग से भी यहां पर रिपोर्ट प्राप्त करके Asaduddin Owaisi की संसद सदस्यता समाप्त करने की मांग कर सकते हैं। ऐसे हालात में Asaduddin Owaisi की Lok Sabha सदस्यता भारत के संविधान के सम्मान में और अनुपालन में अनुच्छेद 103 के खंड एक और दो में जो भी प्रावधान दिए गए हैं उसके मुताबिक उनकी Lok Sabha सदस्यता को समाप्त किया जा सकता है और ये बेहद ज़रूरी भी है और लगातार ये युवाओं में मांग जो है वहाँ पर वाराणसी में की जा रही है। अपनी इन्हीं मांगों को लेकर काशी के नागरिकों, छात्रों, नौजवानों और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने जिला मुख्यालय पर जमकर विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही साथ पुलिस कमिश्नर और ज्वाइंट पुलिस कमिश्नर कैंट के यहाँ पर जो विद्युत सक्सेना है उनके जरिए महामहिम राष्ट्रपति को भी एक खत लिखा है। और इस मौके पर प्रतिनिधिमंडल में विवेकानंद सिंह, अवनीश राय, प्रतीक उपाध्याय, प्रतीक उपाध्याय के साथ यहाँ पर प्रवीण राय और शोभित विकास जैसे कई यहाँ पर BJP कार्यकर्ताओं ने भी इसके खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया और सैकड़ों की संख्या में लोग मौजूद रहे। जय फिलिस्तीन का नारा राष्ट्र विरोधी कृत्य, रद्द हो ओवैसी की सदस्यता, नवनीत राणा का राष्ट्रपति को खत। इन सब के बीच BJP नेता और अमरावती की पूर्व सांसद नवनीत राणा ने भी ओवैसी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। राणा ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को खत लिखकर ओवैसी की Lok Sabha सदस्यता खत्म करने की अपील की। नवनीत राणा का ओवैसी के साथ पहले ही छत्तीस का आंकड़ा रहा है। Lok Sabha चुनावों में जब नवनीत राणा BJP कैंडिडेट माधवी लता का प्रचार करने के लिए हैदराबाद पहुंची थी, तब उनके 15 सेकंड वाले बयान पर भी काफी बवाल मचा था और इसके बाद हैदराबाद में सियासी पारा चढ़ गया था। जय फिलिस्तीन पर आपत्ति। नवनीत राणा ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को भेजे खत में अपील की है कि मैं आपसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 102 और 103 के मुताबिक Asaduddin Owaisi की संसद सदस्यता रद्द करने की मांग करती हूं। राणा ने पत्र में लिखा है कि ओवैसी जो हैदराबाद से जीते हैं, उन्होंने शपथ लेने के फौरन बाद Lok Sabha में जय फिलिस्तीन का नारा दिया। फिलिस्तीन एक विदेशी देश है जिसकी किसी भी भारतीय नागरिक या भारतीय संविधान से कोई लेना देना नहीं है। नवनीत राणा ने मांग की है कि भारत के संविधान के मुताबिक 102 के अनुसार कोई भी संसद सदस्य जो किसी अन्य राष्ट्र के प्रति अपनी वफादारी या निष्ठा दिखाता है या जो ऐसा काम करता है, उसे संसद से निष्कासित किया जा सकता है। ओवैसी ने जय फिलिस्तीन का नारा लगाकर इस राष्ट्र के प्रति अपनी निष्ठा, दृढ़ संकल्प और लगाव को दिखाया है, जो संविधान का साफ-साफ उल्लंघन है।
आंतरिक सुरक्षा को खतरा। नवनीत राणा ने पत्र में लिखा है कि ये बहुत ही गंभीर मामला है, ये देश की आंतरिक सुरक्षा के लिए घातक साबित हो सकता है। संसद का सदस्य बनना हर भारतीय नागरिक का कर्तव्य है कि वो देश की एकता और अखंडता को बनाए रखे, और इसके बाद भी असदुद्दीन ओवैसी ने सार्वजनिक रूप से इसका उल्लंघन किया है, जो एक तरह से देशद्रोह है। नवनीत राणा ने लिखा है कि अनुच्छेद 102 एक डी के अनुसार कोई भी व्यक्ति जो किसी अन्य राष्ट्र के प्रति अपनी निष्ठा या प्रतिबद्धता व्यक्त करता है, वो संसद के सदस्य के रूप में कार्य नहीं कर सकता। नवनीत राणा इस बार अमरावती से हार गई हैं और 2019 में वो अमरावती से ही निर्दलीय चुनाव जीती थी। ओवैसी के घर पर अटैक से दिल्ली पुलिस का एक्शन। इधर AIMIM chief Asaduddin Owaisi के घर के बाहर नारेबाजी करने और काली स्याही फेंकने के मामले में भी दिल्ली पुलिस ने कार्रवाई की है। दिल्ली पुलिस ने इस मामले में एफआईआर दर्ज की है और दिल्ली पुलिस के अधिकारियों ने बताया कि इस मामले में पार्लियामेंट स्ट्रीट पुलिस स्टेशन में आईपीसी की धारा 143, 506, एक सौ तिरपन ए और एक सौ सैंतालीस के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक कुछ लोगों ने ओवैसी के घर पर हंगामा किया था और स्याही फेंकी थी। इस मामले में जांच शुरू की गई और दिल्ली में 34 अशोक रोड पर ओवैसी के घर पर 27 जून को कुछ लोग पहुंचे थे, जिन्होंने इसका जमकर विरोध किया था। इस दौरान इन लोगों ने इजराइल के समर्थन वाले पोस्टर भी उनके घर के बाहर चिपकाए थे और यहां पर उनके घर पर काली स्याही फेंकी गई थी। पुलिस के मुताबिक इस घटना में 5 लोग शामिल थे और इन लोगों ने ओवैसी के घर के बाहर पोस्टर चिपकाए, जिसमें लिखा था, भारत माता की जय, मैं इजराइल के साथ हूं और ओवैसी को निलंबित किया जाना चाहिए। इस घटना के एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ था, जिसमें एक उपद्रवी ने कहा कि देश के युवाओं को उस नेता के खिलाफ एकजुट होना चाहिए जो भारत माता की जय नहीं बोलता, और इस जानकारी पर ही दिल्ली पुलिस ने पोस्टर हटा दिए थे। हालांकि तब तक पोस्टर लगाने वाले लोग वहां से जा चुके थे। पुलिस के एक अधिकारी ने कहा है कि वो लोगों की पहचान करने की कोशिश कर रहे हैं और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ओवैसी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भी लिखा था, कुछ अज्ञात बदमाशों ने आज मेरे घर पर काली स्याही से हमला किया है। अब मैं गिनती भूल गया हूं कि मेरे दिल्ली स्थित आवास को कितनी बार निशाना बनाया गया। जब मैंने दिल्ली पुलिस के अधिकारियों से पूछा कि उनकी नाक के नीचे ये सब कैसे हो रहा है, तो वो बेबस बनकर खड़े रहे। ओवैसी ने अपनी पोस्ट में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को टैग करते हुए कहा कि आपके होते हुए ऐसा हो रहा है, कृपया हमें बताएं कि सांसदों की सुरक्षा की गारंटी होगी या नहीं। उन्होंने आगे लिखा कि मेरे घर को निशाना बनाने वाले दो कोड़ी के गुंडों से कहना चाहता हूं, इससे मुझे डर नहीं लगता। सावरकर जैसी कायरतापूर्ण हरकतें बंद करो और मेरा सामना करने के लिए हिम्मत जुटाओ। स्याही फेंकने या पत्थर फेंकने के बाद भाग मत जाना। आपको बता दें कि AIMIM सांसद ओवैसी ने मंगलवार लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ लेते वक्त जय फिलिस्तीन बोला था और इस पर कई सांसदों ने आपत्ति जताई थी। संसद में भी जमकर हंगामा हुआ था।
ओवैसी को चुकानी होगी भारी कीमत। ओवैसी ने जिस तरह से संसद में जय फिलिस्तीन का नारा लगाया, उसकी भारी कीमत अब उन्हें चुकानी होगी, क्योंकि हिंदू संगठनों के साथ साथ आम लोग भी उनके खिलाफ सड़कों पर उतर चुके हैं और ये मांग तेज होती जा रही है कि उन्हें अब सांसद के पद पर बने रहने का कोई हक नहीं। वैसे भी ओवैसी ने देश की संसद में फिलिस्तीन का जयकारा लगाकर अपनी वफादारी जाहिर कर दी। ओवैसी जिस देश का नमक खा रहे हैं, जिस देश की संसद में खड़े हैं, उसके लिए मुंह से एक जयकारा तक नहीं निकल सकता, लेकिन फिलिस्तीन को लेकर इनका दर्द संसद में सामने आ जाता है। वैसे ये वही लोग हैं जो जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं। ओवैसी जैसे लोग अपने समाज और देश के नाम पर कलंक से कम नहीं हैं। चौतरफा घिरे ओवैसी पर केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी का भी बयान सामने आया था। उन्होंने कहा था कि AIMIM सांसद Asaduddin Owaisi ने संसद में जो जय फिलिस्तीन का नारा दिया वो बिल्कुल गलत है। ये सदन के नियमों के खिलाफ है। वो भारत में रहकर भारत माता की जय नहीं कहते। लोगों को समझना चाहिए कि वो देश में रहकर असंवैधानिक काम करते हैं। BJP सांसद बिप्लब कुमार देव ने कहा, फिलिस्तीन हो या कोई और देश, सबके भारत से अच्छे संबंध हैं। सवाल यह है कि शपथ लेते वक्त वो फिलिस्तीन जिंदाबाद कह सकते हैं या नहीं। भारत माता जिंदाबाद कहने की बजाय वो दूसरे देश का जिंदाबाद कह रहे हैं। इस पर विपक्ष चुप था। जब मैंने शपथ लेने से पहले नमस्ते कहा तो ओवैसी ने विरोध करना शुरू कर दिया था। ये संविधान विरोधी शब्द है। अब ओवैसी के खिलाफ लोगों का बढ़ता गुस्सा उनकी संसद सदस्यता के लिए बड़ा खतरा बन चुका है। यह कहे कि अब ओवैसी संसद में कुछ दिनों के ही मेहमान हैं, क्योंकि जिस तरह से उनके खिलाफ शिकायतें इकट्ठी हो रही हैं उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि आने वाले दिनों में उनके खिलाफ बड़ा एक्शन भी हो सकता है। तो स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।